डियर स्टूडेंट, आप सभी का AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। आज हम जो है मूल्यह्रास के और प्रश्नों को देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ तक हमने पिछले वीडियो में बताया है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर आप कक्षा इलेवेंथ कॉमर्स करके लिखा हुआ है, उसमें आप देख सकते हैं, सारे प्लेलिस्ट में वीडियो डला हुआ है। ठीक है, एक जनवरी 2017 को एक कंपनी ने एक लाख रुपए की एक मशीन खरीदी। देखिए इसको, एक जनवरी 2017 को एक कंपनी ने एक लाख रुपए की एक मशीन खरीदी। उसी वर्ष जुलाई, एक जुलाई को पचास हज़ार रुपये में दूसरी मशीन खरीदी। मतलब उस साल हमने दो मशीन खरीदा, एक मशीन हमने एक जनवरी 2017 को खरीदा और एक जुलाई 2017 को हम पचास हज़ार रुपये की मशीन खरीदी, है ना, खरीदे। तो खा, खाते जो है इकतीस दिसंबर को प्रतिवर्ष बंद होते हैं। मूल्य ह्रास जो है दस प्रतिशत वार्षिक की दर से स्थायी प्रभाव पद्धति से लगाया जाता है। 2017 तथा 2018 का मशीन खाता तैयार कीजिए। ठीक है, तो ये सिंपल है क्वेश्चन, इसको कोई कठिन नहीं है, एकदम सिंपल है। तो यहाँ पर किस प्रकार से बनेगा देखिए, यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, मशीन खाता प्रारूप आप खींच लीजिएगा, दिनांक विवरण पंजी पृष्ठ क्रमांक राशि, दिनांक विवरण पंजी पृष्ठ क्रमांक राशि। ठीक है, खाते का प्रारूप है। यहाँ पर 2017 जनवरी एक को हमने खरीदा तो हम लिख दिया रोकड़ खाता से एक लाख रुपए। उसी तरह जुलाई को एक को खरीदा है 2017 में जुलाई एक को, तो हम लिख दिया रोकड़ खाता से पचास हज़ार। एक लाख और पचास हज़ार इन, इन दोनों को हमने क्या कर दिया, जोड़ दिया, तो कितना हो गया, एक लाख पचास हज़ार हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए ह्रास खाता को 2017 दिसंबर 31 को हम क्या करेंगे, इन दोनों मशीन पर ह्रास लगाएंगे। ठीक है, इन दोनों मशीन पर ह्रास लगाएं तो ह्रास खाता को करके लिख देंगे। ये जो पहला मशीन है रोकड़ खाता से करके जो लिखे हैं एक लाख रुपये, ये जनवरी में खरीदे हैं, मतलब पूरे साल भर का ह्रास लगे, क्योंकि इकतीस दिसंबर को ह्रास लगाते हैं तो एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक पूरा साल भर होता है, तो हम इसमें दस परसेंट इसका निकालेंगे। हमने यहाँ पर देखिए पहला वाला मशीन का दस प्रतिशत निकाला है तो कितना आ गया है, दस हज़ार रुपये। कितना आया है, एक, एक शून्य ज़्यादा हो गया था, ये हो गया दस हज़ार। ठीक है, ह्रास कितना, दस हज़ार। तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, दस हज़ार रुपये लिख दिया ह्रास खाता को करके। अब दूसरा मशीन है उस पर भी ह्रास निकलेगा, तो प-, पा-, कितने का मशीन है पहले देखिए, पाँच हज़ार रुपये, सॉरी पचास हज़ार का मशीन है, तो पचास हज़ार का दस परसेंट निकालेंगे तो होगा पाँच हज़ार। ठीक है, ये वार्षिक ह्रास है, मतलब साल भर का ह्रास पाँच हज़ार लगेगा। ठीक, लेकिन हमको, अ, जो है मशीन जो है उस साल, उस साल हमने मशीन कब खरीदा, तो जुलाई में खरीदा, मतलब जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक, मतलब छः महीना का ह्रास लगेगा इसमें।
इस मशीन में छः माह का, क्योंकि यह मशीन जो है जुलाई में ख़रीदा है मतलब जुलाई से हम दिसंबर तक का गणना करते हैं तो जुलाई से दिसंबर तक के गणना में ये छः माह हो रहा है तो हम इस मशीन पर छः माह का ह्रास लगाएँगे। तो एक साल का ह्रास पाँच हज़ार रुपये तो इसका आधा कर दीजिए, आधा साल मतलब छः माह का ह्रास कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ रुपये हो जाएगा, ठीक, पाँच हज़ार का आधा पच्चीस सौ, ठीक। तो इस प्रकार से आपको जो यहाँ पर क्या लिख देना है, दूसरा मशीन का ह्रास पच्चीस सौ। अब दस हज़ार और दो हज़ार पाँच सौ को जोड़ दे कितना हो गया, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये हो गया, ठीक। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, शेष ले जाएगा करेंगे तो कहाँ कितना होगा, एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये होगा, ठीक, एक लाख सैंतीस हज़ार और यहाँ पर कल पाँच सौ मिला तो अड़तीस, उनचालीस, चालीस और दस पचास, ठीक है। तो एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ, एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ का हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, जनवरी दो हज़ार अठारह जनवरी एक को शेष लाया गया, क्योंकि यही जो शेष है अंतिम मतलब जो शेष ले जाया गया होता है उसको अगले वर्ष के प्रारंभ में हम शेष लाया गया करके लिखते हैं एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ। अब इस साल भी दो साल का ह्रास का खाता बनाना है हमने, सॉरी दो साल का मशीन खाता बनाना है, तो हम यहाँ पर लिख दिए फिर से 2018 दिसंबर 31। अब इस शेष पर हमको क्या लिखाना है, मतलब इस ये, ये जो मशीन है दोनों मशीन ये भी आगे भी चल रहा है, मतलब दूसरा वर्ष अभी हमको इसको कंटिन्यू रखना है, तो दिसंबर 2018 में दिसंबर 31 को ह्रास खाता को कर लिख देंगे, ह्रास खाता को करके लिख देंगे। अब ये दस हज़ार रुपये कितना, ये दस हज़ार रुपये पहले वाले मशीन पर रोकड़ खाता से करके जो दस हज़ार का हमने खरीदा, सॉरी एक लाख का ख़रीदा था, उस पर जो ह्रास है वो, वो पूरे वर्ष का कितना है, दस हज़ार है ना, तो ये दस हज़ार रुपये हम लिख दिए। और दूसरा जो मशीन था, दूसरे मशीन का पूरे वर्ष का ह्रास था पाँच हज़ार रुपये, तो हमने इन दोनों को लिख दिया, क्योंकि दो हज़ार अठारह में दोनों मशीन जो है पूरे साल भर चल रहा है, इसलिए दोनों मशीन का जो है ह्रास जो है पूरा पूरा लगेगा। तो दस हज़ार और पाँच हज़ार कितना होगा टोटल, पंद्रह हज़ार। एक लाख सैंतीस हज़ार पाँच सौ में हम पंद्रह हज़ार को माइनस कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। यही शेष है। अब इस शेष को हम नेक्स्ट मंथ के मतलब नेक्स्ट ईयर के प्रारंभ में पहले दिनांक को क्या कर देंगे, शेष लाया करके लिख देंगे, ठीक है। जनवरी एक दो हज़ार उन्नीस को हमने क्या किया, शेष लाया करके एक, एक क्या हो गया, एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये हमने लिख दिए। यहाँ पर भी एक लाख बाईस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक, यही शेष को हमने यहाँ पर लिखे जैसे पिछले में किए थे वैसे ही। तो शेष इस प्रकार से जो है आप आगे बढ़ाते जाएंगे, जितने वर्ष का खाता बनाने के लिए बोला है उतने वर्ष का आपको खाता बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सरल है, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं है, केवल ह्रास जो है ह्रास की गणना करनी है आपको। अब हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। दस वाला क्वेश्चन को देखिए, दस नंबर का जो क्वेश्चन है, एक जनवरी एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को प्रेम मोहन एंड कंपनी ने एक मशीन पैंतालीस हज़ार रुपये में क्रय की। एक मशीन कितने में क्रय की? पैंतालीस हज़ार रुपये में क्रय की। उन्होंने यह अनुमान लगाया कि इस मशीन का अनुमानित जीवन वर्ष पाँच, अनुमानित जीवन पाँच वर्ष तथा अवशिष्ट मूल्य पाँच हज़ार रुपये होगा। उन्होंने एक जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को तथा जन एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को कुछ अतिरिक्त मशीनें ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये अंतिम मूल्य कितना दिया? अंतिम मूल्य मतलब अवशिष्ट मूल्य बारह सौ रुपये दिया है तथा छियासठ सौ रुपये अंतिम मूल्य छः सौ, छः हज़ार सॉरी छः सौ रुपये, छः हज़ार छः सौ का अंतिम मूल्य मतलब अवशिष्ट मूल्य कितना? छः सौ रुपये की क्रमशः खरीदी। यह मानते हुए कि ह्रास स्थायी किस्त पद्धति में लगाया जाता है, तीन वर्षों का मशीन खाता तैयार कीजिए। अतिरिक्त मशीन मशीनों का जीवन काल कितना है? पाँच वर्ष है। इसको हम मानते हुए अभी क्या करेंगे, हाँ बनाएंगे। तो पहला मशीन को देख लीजिए, पहला मशीन कब खरीदा? एक जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे को पैंतालीस हज़ार रुपये का, ठीक। उसका अवशिष्ट मूल्य पाँच हज़ार और जीवन काल पाँच वर्ष। सभी मशीनों का जीवन काल क्या है? पाँच वर्ष दिया हुआ है, ठीक है। तो एक एक करके बारी बारी से बनाते जाएंगे हम। पहला जो मशीन खरीदे वो खरीदे उन्नीस सौ चौरानवे में, तो हमने लिख दिया रोकड़ खाता से करके लिख दिया कितना? पैंतालीस हज़ार रुपये। रोकड़ खाता से करके क्या लिख दिया? पैंतालीस हज़ार रुपये, क्योंकि पैंतालीस हज़ार में हमने खरीदा है इसलिए हम क्या कर देंगे, पैंतालीस हज़ार रुपये लिख देंगे। यहाँ पर पैंतालीस हज़ार। अब इस पर ह्रास लगाएंगे तो ह्रास खाता को करके लिखेंगे उन्नीस सौ चौरानवे दिसंबर, क्या हो जाएगा? दिसंबर इकतीस को लगता है ह्रास, दिसंबर इकतीस ह्रास खाता को आठ हज़ार रुपये, क्योंकि पैंतालीस हज़ार का दस कितना जीवन क्या बोलते हैं, यहाँ पर देखिए मशीन का जो ह्रास निकालते हैं वो निकालते हैं मशीन की लागत, अवशिष्ट मूल्य दिया है और संपत्ति का जीवन काल। तो मशीन की लागत माइनस अवशिष्ट मूल्य बटे संपत्ति का जीवन काल, इस जो भी दिया है उसके आधार पर हमको निकालना है। तो पैंतालीस हज़ार मशीन की लागत है, पाँच हज़ार अवशिष्ट मूल्य और पाँच वर्ष जो है उसका जीवन काल है। तो इस चालीस हज़ार पैंतालीस हज़ार में पाँच हज़ार माइनस किया तो चालीस हज़ार, अब पाँच से भाग दे देंगे तो कितना आ रहा है? आठ हज़ार रुपये आ रहा है। ये वार्षिक ह्रास है, ठीक है। हम जो मशीन है वो एक जनवरी को ख़रीदे हैं, इसलिए इस पर पूरे साल भर का ह्रास लगेगा। तो हमने यहाँ पर लिख दिया ह्रास खाता को करके आठ हज़ार पूरे साल भर का इस मशीन का ह्रास यहाँ पर लिख करके रख दिया है, ठीक है। इस पर यहाँ पर लिख दिए हैं। अब इस पैंतालीस हज़ार में से आठ हज़ार को माइनस कर देंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, शेष ले जाया करके सैंतीस हज़ार रुपये आएगा, ठीक है। अब इस इस सैंतीस हज़ार को अगले साल के प्रारंभ में हम जनवरी एक को उन्नीस सौ पंचानवे में शेष लाया गया लिखे सैंतीस हज़ार। अब इस साल भी हमने उन्नीस सौ पंचानवे के एक मशीन खरीदी तो हमने लिख दिया रोकड़ खाता से ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये का मशीन था। यहाँ पर देखिए ग्यारह हज़ार कुछ मशीनें एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे और ये उन्होंने एक जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे तथा एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को, मतलब पहला वाला जो है एक जनवरी उन्नीस एक जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को है ना, और दूसरा वाला एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे, ये जो छियासठ सौ वाला है वो एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को खरीदे और जो एक जुलाई उन्नीस सौ लिखा है, वो उस, उसके मशीन का मूल्य है ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये, ठीक है। अंतिम मूल्य बारह सौ रुपये, अंतिम मूल्य मतलब अवशिष्ट मूल्य। अब इसकी गणना करते हैं तो ग्यारह हज़ार दो सौ माइनस बारह सौ बटे पाँच, ये एक ह्रास की गणना कर रहे हैं, बराबर क्या हो जाएगा, दस हज़ार बटे पाँच करेंगे और काटेंगे तो दो हज़ार आएगा, ठीक। ये दो हज़ार रुपये पूरे वर्ष का है। हमको जो है यह मशीन हमने कब लिया है उसको देखना है, तो इस मशीन को हमने लिया है जुलाई एक तारीख को, जुलाई एक तारीख को लिया है, तो हम लिख देंगे रोकड़ खाता से जुलाई एक बारह ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये। अब ह्रास लगाएंगे तो ह्रास खाता को, तो पहले जो मशीन लिए थे पैंतालीस हज़ार का, उस पर तो पूरा पूरा ह्रास लगेगा, स्थायी किस्त पद्धति से बना रहे हैं इसलिए पूरा पूरा ह्रास लगाएंगे, आठ हज़ार हमने लगा दिया दूसरे साल भी। अब इस मशीन का वर्ष, पूरे वर्ष का ह्रास है दो हज़ार रुपये, है ना, लेकिन हम जो है इस मशीन को जुलाई में ख़रीदा है इसलिए इस पर छः महीने का ह्रास लगाएंगे। साल भर का मतलब बारह महीने का ह्रास दो हज़ार हो रहा है तो छः महीने का कितना होगा, तो जस्ट इसका वो आधा हो जाएगा, तो एक हज़ार रुपये हमको यहाँ पे ह्रास लगानी है इस वर्ष, ठीक है। उन्नीस सौ पंचानवे में छः महीने का ह्रास लगेगा, तो हम यहाँ पर लिख देंगे आठ हज़ार और प्लस करके लिख देंगे एक हज़ार रुपये, टोटल कितना हो गया, नौ हज़ार रुपये हो गया। अब यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, आ, ये क्या करेंगे, सैंतीस हज़ार और ग्यारह हज़ार दो सौ को जोड़ दीजिए तो कितना हो रहा है, देखिए सात एक आठ और तीन एक चार और दो सौ अड़तालीस हज़ार दो सौ हो रहा है, ठीक। अब यहाँ पर इस अड़तालीस हज़ार दो सौ में हमको नौ हज़ार को माइनस करना है, तो कितना आ जाएगा, उनचालीस हज़ार, उनचालीस हज़ार दो सौ आ जाएगा, ठीक है। कितना आ जाएगा, उनचालीस हज़ार दो सौ आ जाएगा। अब इसी शेष को हम कब लिखते हैं, तो दिसंबर इकतीस तारीख को लिखते हैं, शेष ले जाएगा करके उनचालीस हज़ार दो सौ। अब इस शेष को हम नेक्स्ट ईयर के, के फर्स्ट तारीख को हम क्या लिखेंगे, उन्नीस सौ छियानवे जनवरी एक को लिखेंगे शेष लाया गया उनचालीस हज़ार दो सौ। अब फिर हमने इसी वर्ष जो है और एक मशीन खरीदा है, और एक मशीन खरीदा कौन सा, यहाँ पर देखिए एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को छियासठ सौ रुपये का, तो हम यहाँ पर लिख देंगे जनवरी, जनवरी एक को रोकड़ खाता से करके छियासठ सौ रुपये। अब देखिए उन्नीस सौ छियानवे में दिसंबर इकतीस को ह्रास जो लगेगा वो तीन मशीन पर लगेगा। पहला जो मशीन था वो है पैंतालीस हज़ार का, जिस पर आठ हज़ार का ह्रास निकाले थे वो लगेगा, आठ हज़ार लिख दिए। दूसरा मशीन था ग्यारह हज़ार दो सौ का, जिसका पूरे वर्ष का ह्रास दो हज़ार है, जबकि एक उसमें छः महीने का ह्रास हमने लगाया था एक हज़ार। तो इस वर्ष जो है ये मशीन जो है, ये वाला मशीन पूरे वर्ष भर चला है, तो हमको इसे यहाँ पर ह्रास कितना लगाना पड़ेगा, दो हज़ार लगाना पड़ेगा, क्योंकि हमने दूसरा मशीन का ह्रास निकाला है दो हज़ार, तीसरा मशीन का ह्रास निकाला है बारह सौ। चूँकि इस मशीन को हमने जनवरी में ही खरीदा है, एक जनवरी को खरीदा है, इसलिए दिसंबर इकतीस को पूरे साल भर हो रहा है, इसलिए इस पर पूरे पूरे महीने पूरे पूरे साल का ह्रास लगेगा, ठीक। तो आठ हज़ार, दो हज़ार और बारह सौ रुपये टोटल को जोड़ देंगे तो हो जा रहा है ग्यारह हज़ार दो सौ रुपये, आठ दो दस है ग्यारह हज़ार दो सौ। अब हम क्या करेंगे, इधर उनचालीस हज़ार दो सौ और छियासठ सौ को जोड़ दिए तो हमारा क्या कितना हो रहा है, पैंतालीस हज़ार आठ सौ हो रहा है। इस पैंतालीस हज़ार आठ सौ में से ग्यारह हज़ार दो सौ को माइनस करेंगे तो हमारा हो जाएगा चौंतीस हज़ार छः सौ रुपया शेष आएगा, ठीक है। इस, इस, इसी को हम क्या लिख दिए, शेष ले जाएगा। कौन सी तारीख को होता है ये, दिसंबर इकतीस को ही होता है शेष ले जाएगा करके चौंतीस हज़ार छः सौ। तो इस इस प्रकार से जो है आपको जो है आ, मशीन खाता आपको बनाना है, ठीक। एक बार आप देख लीजिए, वीडियो को पॉज करके भी देख लीजिएगा, आपको सारा चीज़ क्लियर होते जाएगा। और ह्रास की गणना करनी है, उसका पूरा फार्मूला यहाँ पर आप लिख देंगे, ठीक है, इस प्रकार से। चलिए आगे बढ़े, क्वेश्चन नंबर नौ दस हो गया। अब क्वेश्चन नंबर ग्यारह को देखिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह समझने के लिए बहुत अच्छा है, क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, ये परीक्षा में आने लायक भी प्रश्न है। देखिए, प्रशांत लिमिटेड ने एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को एक पुरानी मशीन चालीस हज़ार रुपये में खरीदी। इसकी मरम्मत व स्थापना पर सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये खर्च किए। मतलब टोटल मशीन का लागत दोनों को जोड़ेंगे तो मशीन का पूरा लागत आ जाएगा। तो चालीस और सत्रह को जोड़ दिए तो कितना हो गया, सत्तावन हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक। अब मूल लागत पद्धति पर दस प्रतिशत वार्षिक ह्रास लगाया जाता है। तीस जून 2001 में मशीन अनुपयुक्त हो गई और बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच दी। अब ये जो मशीन लिए थे वो क्या हो गया, बेकार हो गया बोल रहा है, अनुपयुक्त हो गया, और उसको हमने कितना में बेच दिया, बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच दिया। उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार एक तक का मशीन खाता बनाइए, यह मानते हुए कि खाते प्रतिवर्ष इकतीस दिसंबर को बंद किए जाते हैं, ठीक। इस पद्धति के आधार पर हमको बनाना है, स्थायी किस्त पद्धति के आधार पर ही बोला है, तो हम जो है उसी के आधार पर बनाएंगे। तो हमको पहले ये देखना है कि हमने मशीन कब खरीदी। तो मशीन खरीदा है हमने एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को, कितने का, चालीस हज़ार का। अब चालीस हज़ार में और खर्चा हुआ हमारा स्थापना व्यय, मरम्मत व्यय का, तो हमने यहाँ पे जोड़ दिया, टोटल जोड़ दिया, तो ये हमारा सत्तावन हज़ार पाँच सौ कुल लागत, मशीन की कुल लागत कितनी, सत्तावन हज़ार पाँच सौ। तो ये हमारी कुल लागत है, यही हमारा मशीन का क्रय मूल्य है, समझिए, ठीक। अब इस पर वार्षिक ह्रास निकालेंगे तो वार्षिक ह्रास बराबर तो सत्तावन हज़ार गुणित दस परसेंट, दस बटे सौ कर देंगे, क्योंकि जो ह्रास की दर है वो दस है, दस परसेंट है, तो इसलिए हम लिख दें सत्तावन हज़ार पाँच सौ गुणित दस बटे सौ। अब इसको हम कटाएंगे तो हमारा कितना आ रहा है, पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये आ रहा है। अब इस पाँच हज़ार सात सौ पचास जो है वर्ष भर का है, पूरे वर्ष भर का है ना, वर्ष भर मतलब बारह महीने का, पूरा साल मतलब पूरे एक साल का है, ठीक। अब हमने जो मशीन खरीदा था वो एक अप्रैल को खरीदा था, तो अप्रैल से आप गणना कर लीजिए, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, कितने माह हो रहा है, नौ माह हो रहा है। तो इस नौ माह का हमको ह्रास निकालना पड़ेगा। पहले साल जब हमने उन्नीस सौ में खरीदा है, उस साल का ह्रास नौ महीने का लगेगा। तो हम पाँच हज़ार सात सौ पचास ये जो ह्रास निकला ये पूरे साल भर का है, तो हम नौ माह का निकालेंगे तो पाँच हज़ार नौ सौ सात सौ पचास गुणित नौ बटे बारह कर देंगे। जितने माह का निकालना है उतने बटे बारह ही करना है ना। तो यहाँ पर पाँच हज़ार सात सौ पचास गुणित नौ बटे बारह कर दिए। अब हमने काट पीट किया तो कितना आ गया यहाँ पर चार हज़ार तीन सौ बारह दशमलव पाँच दशमलव पाँच दशमलव करके पाँच लिखना है ना। इसके बाद आगे चलिए, या फिर आप राउंड फिगर में भी ले सकते हैं, चार हज़ार तीन सौ बारह ही ले सकते हैं। तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं। अब देखिए मशीन खाता बनाएंगे, इसके बाद क्या बनाएंगे, मशीन खाता। तो मशीन खाता में देखिए पहला जो मशीन था उन्नीस सौ अंठानवे में खरीदा अप्रैल एक को, तो रोकड़ खाता से, यही जो मशीन है एक ही मशीन है, तो रोकड़ खाता से करके लिख दें हम कितना है सत्तावन हज़ार पाँच सौ रुपया। अब यहाँ पर लिखेंगे क्या, ह्रास खाता को, क्या लिखेंगे, ह्रास खाता को करके लिख दिए। पूरे इस मशीन का नौ नौ माह का ह्रास कितना हो रहा था, हमने यहाँ पर निकाला था चार हज़ार तीन सौ बारह रुपये पचास पैसा, तो चार हज़ार तीन सौ बारह दशमलव पाँच शून्य है ना इसका मतलब, तो चार हज़ार तीन सौ बारह दशमलव पाँच। अब शेष कर, कर ले जाएगा करेंगे, हाँ, क्योंकि और तो नहीं है, तो हमने सत्तावन हज़ार पाँच सौ में चार हज़ार तीन सौ बारह दशमलव पाँच को माइनस करेंगे। तो देखिए आपको सिंपल से माइनस करना है और फिर लास्ट में आपको लिख देना है। जैसे यहाँ पर सत्तावन हज़ार पाँच सौ है, सत्तावन हज़ार पाँच सौ है। अब इसमें क्या करेंगे, चार हज़ार तीन सौ बारह रुपये माइनस करना है और दशमलव पाँच है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, दस में दो गया कितना होता है, आठ होता है, और यहाँ पर ये हो गया नौ, नौ में एक गया कितना होगा, नौ में एक गया हो जाएगा आठ हो जाएगा, ठीक है। नौ में एक गया कितना, आठ हो जाएगा। और यहाँ पर पाँच में तीन गया, ये सॉरी ये चार हो गया, चार में तीन गया कितना हो गया एक, और ये क्या बोलते हैं यहाँ पर है सात में चार गए तीन, और यह हो गया पाँच, कितना हो गया तिरपन हज़ार एक सौ अट्ठासी। ये दशमलव पाँच है तो आप समझ जाइएगा कि ये दशमलव पाँच है, मतलब हमको यहाँ पर इसको आठ है उसको सात कर देंगे और दशमलव करके क्या कर देंगे पाँच, क्योंकि आठ को हम आधा करेंगे तो हम मतलब आधा चला जाएगा, तो हमारे पास कितना बचा मतलब सात दशमलव पाँच इधर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है बाद में आप इसको पहले इस इसमें से ही निकाल लीजिए, इस इसको ध्यान मत रखिए तो जल्दी निकल जाएगा। दस में दो गया आठ, इस प्रकार से आठ को आप एक कम कर दीजिएगा और और बिंदी लगा कर क्या कर दीजिएगा, दशमलव लगा के पाँच लिख दीजिएगा, ठीक है। जिसमें सभी में करना है इसी प्रकार। तो अब देखिए यहाँ पर उन्नीस सौ निन्यानवे जनवरी एक शेष ले जाया गया करके लिख दिया तिरपन हज़ार एक सौ सतासी दशमलव पाँच। अब इस वर्ष अब ह्रास लगाएंगे तो ह्रास खाता को अब इस वर्ष पूरे वर्ष भर का ह्रास लगेगा उस मशीन पे, तो हम लिख दिए पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये। शेष ले जाएगा करके फिर लिखेंगे हम इस तिरपन हज़ार एक सौ सतासी में हम माइनस करेंगे किसको, तिरपन हज़ार एक सौ सतासी में दशमलव पाँच में माइनस के पाँच हज़ार सात सौ पचास, तो हमारा कितना गया सैंतालीस हज़ार चार सौ सैंतीस दशमलव पाँच। अब इसको फिर सैंतालीस हज़ार चार सौ सैंतीस दशमलव पाँच, फिर ह्रास लगाएंगे पाँच हज़ार सात सौ पचास, शेष ले जाएगा करके लिखेंगे, इसमें से इस पाँच हज़ार सात सौ पचास को माइनस किए तो ये आया इकचालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच। अब इस इकचालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच दो हज़ार एक में आया जनवरी में। अब इसमें क्या करेंगे, इस, इस मशीन को हम दो हज़ार एक में बेच दिए, कितने में बेच दिए, बत्तीस हज़ार पाँच सौ में। प्रश्न में दिया हुआ है कि हमने जो है वह मशीन कब बेच दिया, बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बेचा, तीस जून दो हज़ार एक में, तीस जून 2001 में बेचा, है ना, विशेष याद रखिएगा, तीस जून 2001 में। तो हमने जनवरी में इसका शेष था इकचालीस हज़ार छः सौ सतासी रुपये पचास पैसा, तीस जून को बेचे मतलब हमारा छः महीना चला है ये मशीन, छः महीने चलने के बाद इस मशीन को हमने कितने में बेच दिया, बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बेच दिया। अब हमको निकालना है लाभ हानि। लाभ हानि कैसे निकालेंगे, मशीन को बेचे तो उसमें से लाभ हुआ कि हमको हानि हुआ, इसको भी जानना रहता है। तो हम जब भी बेचते हैं तो लाभ हानि की गणना करते हैं। तो लाभ हानि का गणना करने के लिए हमको देखना है कि एक जनवरी 2001 जनवरी एक को मशीन की लागत कितना था, इकचालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच, हमने यहाँ पे लिख लिया इकचालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच। अब उस, उस साल जो है वह मशीन तीस जून तक चला है, तीस जून में चला है मतलब कितने माह चला है, छः माह चला है। तो इस छः माह का हमको ह्रास निकालना पड़ेगा, कितना होगा, तो एक साल का ह्रास तो पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये है। एक साल का ह्रास कितना है, पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये। देखिए एक साल का ह्रास है पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये, इसका आधा कर देंगे कि क्या हो जाएगा, इसका आधा पाँच हज़ार सात सौ पचास का आधा हमारा कितना हो जाएगा, देखिए पाँच हज़ार सात सौ पचास, ठीक है, हाँ। तो तीस जून तक ये चला है मशीन, तो हमारा हमारा इसमें ह्रास निकालेंगे तो ये इसको दो से भाग दीजिए, दो एकम दो दूने चार, अब एक दो सत्ते चौदह, दो अट्ठे सोलह, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक हो गया दो सत्ते चौदह और एक दो पंचे दस, मतलब अट्ठाईस सौ पचहत्तर रुपये क्या हो जाएगा, ह्रास निकल जाएगा, ठीक है। ये अट्ठाईस सौ पचहत्तर को हम इसमें से घटा दिए क्योंकि जून माह में छः माह चला है तो छः माह का हमको ह्रास लगाना पड़ेगा, और बेचे कब है, जून में बेचे हैं, जून तीस को, मतलब पूरे छः माह चला है, तो इस मशीन में छः माह का और ह्रास माइनस करेंगे। तो हमने यहाँ पे एक जनवरी दो हज़ार एक को जो मूल्य था, पुस्तकीय मूल्य मशीन का इकचालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच था, यहाँ पर से लिए। अब छः माह और चला तो छः माह का ह्रास और माइनस कर देंगे तो हमारा तीस जून को पुस्तकीय मूल्य उस मशीन का कितना पुस्तकीय मूल्य बन रहा है, अड़तीस हज़ार आठ सौ बारह दशमलव पाँच बन रहा है। और हमने उसको बेचा कितने में, तो बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बेचा, ठीक है। कितने में बेचा, बत्तीस हज़ार पाँच सौ रुपये में बेचा। तो इसको हम क्या कर देंगे, बत्तीस हज़ार पाँच सौ को माइनस कर देंगे अड़तीस हज़ार आठ सौ बारह दशमलव पाँच में, तो हमारा आ जाएगा तिरसठ सौ बारह, छः हज़ार तीन सौ बारह दशमलव पाँच आएगा। यही क्या है, यही हमारा हानि है। क्यों क्यों क्योंकि हम जो है ज़्यादा का मशीन को कम में बेच रहे हैं, इसलिए हानि।
क्योंकि हमने ज़्यादा ज़्यादा रेट का मशीन रखा है और उसको हम कम रेट में बेच दे रहे हैं, इसलिए वो हानि है। अगर कम रेट का रहता, ज़्यादा में बेचते तो लाभ होता। तो यहाँ पर हानि है, हानि को हम कौन से पक्ष में लिखते हैं? क्रेडिट पक्ष में लिखते हैं। हमेशा मशीन खाता के क्रेडिट पक्ष में आपको हानि को लिखना है। लाभ होगा तो हम मशीन खाता के डेबिट पक्ष में लिखेंगे, ठीक। तो ये हो गया क्रेडिट पक्ष में लिख दिया लाभ हानि खाता को करके छः हज़ार तीन सौ बारह रुपये बारह दशमलव पाँच पैसे, ठीक है, मतलब पचास पैसे। अब यहाँ पर हो जाएगा आ, ये ह्रास को भी लिख दिया हमने, ह्रास खाता को करके अट्ठाईस सौ पचहत्तर। अब तीनों को जोड़ दिए तो उतना ही आएगा चार हज़ार मतलब चालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच। यहाँ पर भी एक चालीस हज़ार छः सौ सतासी दशमलव पाँच। इस प्रकार से जो है आपको दोनों पक्ष ये बराबर हो जाए, क्योंकि इसमें और एक कोई मशीन नहीं है, इसलिए यहाँ पर ये जो खाता है वो क्लोज हो जाएगा, मशीन खाता क्लोज। अगर और कोई मशीन खरीदते तो उसका शेयर जो है आगे बढ़ते रहता, लेकिन यहाँ पर इतना ही है, इसलिए ये खाता दोनों पक्षों का योग क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा और यह खाता क्लोज हो जाएगा। तो इस टाइप से जो है क्वेश्चन को बनाना है। क्वेश्चन नंबर नौ, दस, ग्यारह इस प्रकार से बनेगा। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है इसके आगे के प्रश्नों को हल करेंगे। तो चैनल पे बने रहिए। चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए। लगातार मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना करके लेकर के आ रहा हूँ और कोशिश रहेगी कि डेली मैं वीडियो कम से कम आप लोगों के लिए अपलोड करूँ। थोड़ा सा समय की कमी पड़ जाती है, इसी कारण जो है मैं लगातार वीडियो नहीं बना पाता हूँ, लेकिन कोशिश करूँगा कि जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना सकूँ। तो आप सभी वीडियो को देखते हैं, कमेंट करते हैं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही चैनल पर बने रहिए और जितने भी साथी हैं कॉमर्स वाले उन तक इस वीडियो को पहुंचाइए, शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। धन्यवाद।